नवस्कार दोस्तों आप सभी लोगों का इस नए वीडियो में स्वागत हैं तो गाइस आज की इस वीडियो में हम आपके Classical Mechanics के काफ़े सारी Important Formulas के बारे बिस्कॉसन करेंगे जो कि आप सभी के BHU MSC Physics Intense Exam या फिर All India के इस दिने भी MSC Physics Intense Exam, CSR and Physical Science इन सबके exams में आते रहते हैं चीज़े ठीक है तो इसके Formulas को देखेंगे जो कि आप लिए बहुत ज़्यादा Important है बहुती फायदेमन देख दर्गे साब बोल सकते हैं ठीक है इस वीडियो को स्टार्ट तो उससे पहले आप जान आप बहुत साइट इस ने ख्रैक कर रखा है मेरे पढ़ा इस ट्रेंट्स ठीक है कब देख सकते हैं तो आप हमारा एक प्लस स्ब्किप्सन ले सकते हैं गया वहाँ पर आपके पास काफी सारे ओप्सन्स होते हैं जाके आप चेक कर लेंगे ठीक है और वहाँ पे सब्सक्रा सब्सक्राइब यहाँ जिससी कि आपको 10% के इस्टेंट डिसकाउंट मिल जाता है ठीक है आपके फिलार मेंसी फैसिक्स एक्जाम के बैच चल रहे हैं और भी आपके आपके फैसिक्स ट्वंटीटू के लिए बैच चल रहे हैं जिनको आप एजली जाकर जोइन करके अपन होते हैं कि सब में आपको लाइब क्लासे आपको मिलती हैं आप अगर लाइब क्लासे मिस कर जाते हैं तो हमेंसे आपके पास रिकॉर्ड रहते हैं वीकली टेस्ट आपको प्रॉवाइड करा जाता है आपके स्ट्रॉक्चर कूर्सिस रहते हैं ठीक और आपको अन्लिम्ट एक्सेस दिया जाता है गया इस वहाँ पर चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं हमारे पास जो हमेल्टोनियन प्रिंस्पल है हमारे conservative system के लिए तो आप देख सकते हो गया जो भी आपके पास एक motion of the system है टाइम टीवन से लेगे टाइम टीटू तक ठीक है तो इसको हम एक यहां पर जो भी आपका सिस्टम में होता है यहां पर क्या रिपसन करता है इस एक तरीके से न जो भी आपका path of the motion है उसके लिए यह न आपका extreme value यह आपके रिप्रेजन कर रही है ठीक है उसके बाद अगर हम बात करते हैं जो आपका conservative system है ठीक है आपका lagrangian equation है आपके conservative system के लिए आप जानते हो d by dt of यह conservative system के लिए है अगर मैं non conservative system की बात करता हूं तो हमारे पास जो lagrangian equation of motion जो हो जाता है आपका कितना d by dt of डलल अपके पास एक lagrangian है अगर चार्ज particle के लिए किसी भी electromagnetic field में तो आपका जो lagrangian होता है एल आप इसको ऐसे represent कर सकता है एल इसको हाफ mv square plus q upon a c v dot a vector minus q5 आपके पास ही हो जाता है यह जो आपका lagrangian है यह आपके एक charge particle के लिए वो भी v dot a vector जो भी आपके पास value है यहाँ पर हमने जो देखा अभी तक यह जो फाई है आपका scalar potential बोला जाता है वो जो आपका a vector यह आपका vector potential बोला जाता है यहाँ ठीक है यह सारी चीज़ आप जानते हो उसकी बाद रहे माली जो बात करते हैं जो definition of energy e in the rotating frame is आप देख सकते हैं यहाँ पर जो आपके energy of designations है आप T प्लस effective potential एक तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हो यह आपका kinetic energy हो जाता है half mb square minus half m omega cross r square plus v आपके पास हो जाता है ठीक है अब आपके जो दोनों इक्विशन हम देख रहे हैं आपका first and second expression तो आप देख सकते हो the scalar potential energy जो e 5 tends to मतलब कि approximate to आपका effective potential के बराबर होता है ठीक है तो यह चीज़े आपके पास बोल सकते हैं देख सकते हम यहाँ पर हम अगर हम अपने lagrange equation of motion का अगर application की बात करें तो जो हमारा lagrange equation of motion होता है linear harmony calculator के लिए कितना होता आपके पास l is equal to half mx dot square minus one by two kx square होता है यहाँ पर ठीक अगर इसका equation of motion निकालता हूं मालीजे तो mx double dot plus kx is equal to 0 यह वही चीज़ है बस आपको क्या करना था आपने देखा दा देखा दा देखा दा देखा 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 अगर आपको x के respect पर differentiate करके यहां पूट कर देगे तो आपके पास yi-le relation आ जाता है ठीक और final आपका जो equation of motion होता है linear harmony cost letter के लिए कितना x double dot plus k by mx is equal to 0 आपका अगर मैं simple pendulum के लिए बात करते हूं गया यहाँ पर ठीक है तो आप देख सकते हो जो lagrangian equation of motion होता है l is equal to one by two ml square theta dot स्क्वार माइनस एम जी एल बॉन मैंस कॉस्ट थीटा होता है अगर मैं इसका इक्विशन अभूसर लेक्षा तो यह देखिए आपका लाइगर एंजियर नहीं यह आपका इक्विशन अभूसर लेक्षा यह आप यह थीटा डबल डॉक्लस जी बाइएल थीटा इस इको डूझ जीरो आपके पास ही हो जाता है ठीक है अगर मैं कभी बात करता होगा इस आपका सिंब्स्वेशन पैंडूलम के लिए तो जो आपका लाइगर एंजियर होता है कितना वन बाइटू एम रिस्टा थीटा दॉट एक सब्कार प्लस आरे स्वाइग धीटा डॉट इसक्वेयर प्लस आरे स्कार सानिसकार थीटा फाइटिस फाइओ टेकिन और माीनस वन बाइटू की आरे स्कार आपके पास यह वैलूग हो जाती है ठीक है आप देख सकते इसको उसके तरह हम बात करते हैं माले जीट 2LY1 डॉट आपके पास थीटा डॉट कॉस थीटा आपके पास यह हो जाता है ठीक है M1 प्लस M2 GY1 माइनस M2 G L साइन थीटा यहाँ पर ठीक है तो यह थोड़ा सा जो डम बेलो लाएगा है यह काफी एक लेंदी सा है इसको आप छोड़ सकते हो इसे ठीक है इसकी जरूत नहीं है इसको आप नेगलेक्ट बार सकते होगा है ठीक है बस यह कि ध्यान आप रखिएगा कभी हो सकता है कभी आपके अधर एक्जाम्स में काम आजए लेकिन इतना लेंदी नहीं आने वाला है ठीक है अगर मैं कभी भी बात करता हूँगे आपके पास कोई भी पार्टिकल अगर वो सेंटर फोस के अंडर मूव कर रहा है तो आप देख सकते उसका जो लाग्रेंजियन होगा कितना 1 by 2 m r dot square plus r square theta dot square plus k by r आपके पास ही हो जाता है ठीक है और अकर में इलेक्टिकल सर्कीट के लिए जो भी आपके लाग्रेंजियर निकालना चाहता है तो कितना हो जाता है L E is equal to T M minus V E ठीक है तो देखिए अगर मैं बात करता होगा यहाँ पर T M जो होता है ना आपका magnetic energy for electrical circuit हो जाता है और जो V E होता है ना यह आपका electrical energy of the electrical circuit हो जाता है गैसे हाँ पर ध्याँ पकिए magnetic energy जो भी आपके पास electrical circuit का अगर मैं compound pendulum के बात करता होगा इस तो हमारे पास जो लागर एंगर हो जाता है अगर मैं output machine की बात करता हो ना हमारे पास लागर एंगर होता है जो 1 by 2 M1 plus M2 X1 dot square plus M1 minus M2 GX minus V naught आपके पास हो जाता है ठीक है और अगर हम बात करते हैं कुछ conservation theorem है आपके system जब भी आपके motion में होते हैं तो ठीक है तो अगर अलग अलग तरिकी से सबसे पहले हमारे पास cyclic या फिर ignorable coordinate की बात करते हैं तो आपको अभी भी देखिएगा ना हम अगर लागरेंजियन आप system के बात कर रहे हैं और वो एक particular coordinate को अगर contain नहीं करता है ठीक है तो आप उसको अगर लागरेंजियन को उसके respect में अगर आप डिफरेंसियेट करना चाहेंगो तो आपके पास value क्या जाएगी जीरो है को जो भी coordinates होते हैं इसको हम ignorable coordinate या फिर cyclic coordinate के नाम से जानते हैं ठीक है अगर हम generalized momenta की बात करते हैं गाजी इट इस also termed as conjugate और canonical momentum जीक है तो जो हमारे पास generalize momentum होते हैं गाज इनको एक तरीके से हम conjugate momentum या फिर आपके canonical momentum के भी नाम से जानते है ठीक है तो जो आपका pj is equal to del element del qj dot b आप इसको बोल सकते हो अपने कर्वियर की according इसके अधर हम आलेज बात करते हैं कैसे यहां पर conservation of linear momentum यह क्या हो जाता आपके पास if a coordinate corresponding to a displacement is cyclic अब एक काम करते हैं हमारे पास जो भी एक coordinate है वो अगर displacement को अगर कर्रिस्पॉंड कर रहा है न हम यह सपोस कर रहे हैं तो वो एक cyclic coordinate है माल लीज़े ठीक है description of system motion remain invariant under such a translational and linear momentum is conjured ठीक है तो हम यहां पर बात करते हैं अगर वहां पर constant हो जाता है मतलब कि हमारे पास जो एक linear momentum होगा रहा है वो आपका conserve वहां पर हो जाएगा ठीक है तो जो आपका एक component होगा नगेज़ अप्लाइट टोर का along the given axis वहां पर उसकी value क्या हो जाते हैं गाई जीरो ठीक है तो जब यह ऐसी situation आते हैं आपके और की value अगर 0 होती है तो हम आपके बूल सकते हैं कि जो आपका component of angular momentum होता है नहीं कि उस एक्सिस की alarm ठीक हो आपका क्या हो जाएगा constant हो जाएगा ठीक है तो इसी विए यहां पर जो आपका है यहां पर एट इसको टी प्लस वी होता है जिसको हम हैमिल्टोनियन के नाम से जानते हैं और यहां पर हैमिल्टोनियन chemical equation आप मुसर की बात करते हैं तो क्यू आई डॉट इसकुल टू डैल एच अपॉन में डैल पी आई और पी आई डॉट इसकुल टू माइनस डैल एच में डेल कुलिग आई आपके पास वैलु को जाती है ठीक है अगर हम अपने का हो इसका प्लस Q5 आपके पास correct answer आ जाता है गाईसे हाँ ठीक है लिख सकते हो उसके वादर हम बात करते हैं गाईसे आपने जो भी आपका फॉर जन्रेटिक फंक्शन होते हैं जिससे कि हम अपने अतलब जो भी आपका फंक्शन उसको हम जन्रेट कर सकते हैं ठीक है जो भी किन आपके पहले से इसको हमें कैनोनिकली ट्रांसफर्म करना तो ही आपका माले जीए कैपिटल क्यू कैपिटल पी ऐसा आपका नया आदा ट्रांसफर्म हो रखा गया इसे हाँ ठीक है तो मैं अब इनके क्वादिन के हिसाब से अपने जो भी फंक्सन उनको जन्रेट रखार ज़쟁सर क्या सब्सक्राइब खाल जोगा तो ऐसे करके आप साहिए कि सारे जो भी जबी जन्रेटिक फंक्सन ताव कंदगा अब यहां से जन्रेट करके अपनी वैल्यूस को निकाल सकते हो ठीक है अब इसके हिसाब से सारी सरी जो वैल्यूस है नप चेक कर सकते हो ग QI is equal to minus del F3 upon del PI और PI is equal to बात करें तो minus del F3 upon del QI आपके पास ये value हो जाती है ठीक है अगर हम fourth form की बात करें नगेजी हाँ पर जो भी आपके पास QI है minus del F4 upon del PI ठीक हो यहाँ पर जो QI है इसकी वेलों आपके पास del F4 upon del PI आपकी value हो जाती है ठीक है इसको थोड़ा सा ध्यान रुखिएगा उसकी बाद अगर हम बात करते हैं आपके poison bracket के बारे में तो poison bracket जो भी आपका X and Y आपके dynamical variables हैं तो QP के respect में देखो तो निकाल सकते हो del X upon del QI del Y upon del PI ठीक है del X upon del PI del Y upon del QI आपके पास value हो जाती है अगर हम लाग रहा है जो bracket के बात करते हैं ठीक है तो क्या होता है आपके पास अब देख सब तो U और V दो भी आपने जो variables ले रहे हैं Q और P के respect में यहाँ पर क्या हो जाएगा आपके पास del QI जैसे के हमने जो आपका poison bracket कर रहा था हमने जो values आपके bracket में रखी थी है और यहाँ पर जो values आपके bracket हो है ठीक है नो ऊपर रीचे के पास यहाँ थोज़ाँ सा डिफरेंस होता है यहाँ पर यहाँ यहाँ पर उपर एक्स वाई आपका देख रहा था ठीक है और अगर हम बात करते है poison और आपके लागरेंज ब्रैकेट के बीच में जो रिलेशन है अब देख सकते हैं अब देख सकते हैं लेकर 2N तक यूल यू आई ठीक है आपका जो यह poison bracket हो जाता है अब मतलब यह आपका लागरेंज ब्रैकेट और यह आपका poison bracket यूवल यूजा इस इकलो डैल आई जे आपकी वैल्व हो जाते हैं ठीक है और अगर हम बात करते हैं जो भी आपके पास नहीं वैनिस विल भी constant of motion और हमारे सारे सारे function जिनका जो poison bracket है आपके हमेंगरन के साथ अगर वह वैनिस हो जाता है आपका मतलब गयब हो जाता है तो इसको हम constant of motion के नाम से जानते हैं constant of motion बोल देते हैं ऐसे ठीक है and conversely poison bracket of all constant of motion with h must be 0 ठीक है और इसी के साथ जो भी हमारे हर एक constant के आपके लिए काफी helpful होंगे कैसे यहां पर सारे के सारे सारे relation आपके ठीक है आई हो थोड़ा सब मैच कर लेंगे क्या का चीज हमने देखा है यहां पर बात करें तो ठीक है यहां पर हम करनो असली का बात करते हैं इसके जस्ट अपूसित होता है आप ठीक है ना ध्यान देजेगा आप लोग हमारे पास जो भी चीज़े होती है हमने आपके देखा जिस्तने भी हमारे functions है ना वो poison bracket with Hamilton यहां पर चीज़े हैं अब जरूर रिलेट कर लीज़ेगा ठीक है अगर वीडियो अच्छे लिए लिए लिएक कर दीजिएगा और टेलिग्राम चैनल को जोईन कर लीज़ेगा जहां पर आपको सारी अपडेट्स हमारे लेक्ट्टर से लेटर प्रवाइड कर लेज़ेग अगर आप पहली बार आए हो चैनल पर लाइब करके आप बहले के जरूर प्रेस कर लीज़ेगा ठीक है और आप अकेडमी पर सब्सक्राइब करते हैं हमारा रेटरल कोड जरूर याद रखिएगा जिससे कि आपको मैक्सम डिसकाउंट मिल सकेगा इस वहां पर ठीक है ना राज सर्वाइट है आपका रेटरल कोड है जिसको अब ध्यान प्रखिएगा गाइस ठीक है ऐसे जाकर आपको प्रोजीड करना हमारा पर पेवेंट करते हैं तो आपको वैलू आपके मिल जाते हैं ओके थैंक्यू